जहां तक दिली सरकार का प्रस्ण है हमने तो दयाय आची का आरोपियों की कुछ घंटे में खारीच कर दी और आप दिली सरकार पे आरोप लगा रहें जिसका कानून विवस्था से कोई लेना देना नहीं जिसका पुलिस से कोई लेना देना नहीं दी जी के अपॉइंटमेंट तिहार जेल में करेगी भारती जनता पार्टी लजी साथ और उसके लिए जम्मेदार आप ठहराएंगे दिली सरकार को तो इसलिए मैं समझता हूँ कि पूरी की पूरी भारती जनता पार्टी को अपनी इस लापरवाही अगंभीरता और समवेदन सीलता के लिए और आज जो जूटा बयान दिया है उन्होंने इसके लिए माफी मांगनी चाहिए पूरे देश से और अगर निर्भिया के आरोपियों के फांसी के मामने में विलम हो रहा है तो उसमें कहीं न कहीं भारती जनता पार्टी इस लिए आज भाजपा दिल्ली चुनाओं के प्रभारी और केंद्री मंत्री प्रकाश जावडकर जी ने बयान दिया है निर्भिया के आरोपियों को फांसी दिये जाने में जो विलंब हो रहा है उसके लिए उन्होंने दिल्ली सरकार को जिम्मेदार ठेहराया है इससे ज़्यादा हास्यास्पत इससे ज़्यादा बेसर्मी भरा इससे ज़्यादा गैर जानकारी का या इससे बड़ा जूंथा कोई बयान नहीं हो सकता जो केंद्री मंत्री प्रकाज जवड़कर जी ने दिया है पूरी दिल्ली और देश जानता है कि दिल्ली की कानून व्यवस्था दिल्ली की पुलिस पूरी तरीके से भाजपा के हाथ में है केंद्र में आसीन भारती जनता पार्टी की सरकार के हाथ में है जो भी फासी में बिलंब हो रहा है उसके लिए सीधे तोर पर भारती जन्ता पार्टी जिम्मेदार है और इसलिए केंद्री मंत्री जी को गुमराह करने के बजाए भाजपा को पूरे देश से माफी माँगनी चाहिए कि उन्होंने ऐसे समवेदन सील मामले में भी लापरवाही बरती असमवेदन सीलता दिखाई और जिसके कारण फासी में बिलंब हो रहा है फासी टल रही है आचिका आरोपियों की कुछ घंटे में खारिच कर दी और आप दिली सरकार पे आरोप लगा रहे हैं जिसका कानून विवस्था से कोई लेना देना नहीं जिसका पुलिस से कोई लेना देना नहीं जिसके हाथों में कानून विवस्था नहीं डी जी के अपॉइंट्मेंट तिहार जेल में करेगी केंदर सरकार डी जी के अपॉइंट्मेंट तिहार जेल में करेगी भारती जनता पार्टी लजी साथ और उसके लिए जम्मेदार आप ठहराएंगे दिली सरकार को तो इसलिए मैं समझता हूँ कि पूरी की पूरी भारती जनता पार्टी को अपनी इस लापरवाही अगंभीरता और असमवेदन सीलता के लिए और आज जो जूटा बयान दिया है उन्होंने इसके लिए माफी मांगनी चाहिए पूरे देश से कानून वेवस्ता पूरी तरीके से भारती जनता पार्टी का विशय है कानून वेवस्ता पूरी तरीके से बीजेपी के हाथ में है और अगर निर्विया के फांसी के निर्विया के आरोपियों के फांसी के मामने में विलम हो रहा है तो उसमें कहीं न कहीं भारती जनता पार्टी जिम्मदाब